हेलो नमस्कार दोस्तों, मैं हूं सचिन, स्वागत है आपका मेरे चैनल पे। आप देख रहे हैं एस कलिनरी और आज हम बनाने वाले हैं मटर के निमोने। यूपी स्टाइल मटर के निमोने आज हम बनाने वाले हैं बिल्कुल देसी तरीके से। और आज ये जो हम निमोने बनाएंगे ये बनाएंगे हम चूल्हे पर। यहाँ जो मिट्टी के चूल्हे होते हैं उस पर हम इस रेसिपी को बनाएंगे, जिससे इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। तो चलिए शुरू करते हैं रेसिपी को।
तो यहाँ पे हमारे पास मिट्टी का चूल्हा है जिस पे कि हम मटर के निमोने बनाने वाले हैं और इसके साथ ही यहाँ पे लकड़ियाँ और उपले हैं, यानी कि देसी स्टाइल की पूरी तैयारी है। तो यहाँ पे मैंने लिया है एक मिक्सी का जार, इसमें हम डाल देंगे हरी मिर्च को और अदरक को थोड़ा सा हम कट कर लेंगे और इसे भी हम डाल देंगे। यहाँ पे हम तैयारी कर रहे हैं हरे मसाले को बनाने की, जो कि मटर के निमोने के लिए बहुत ही ज़रूरी है। अदरक को काट लेने के बाद यहाँ पे है हमारे पास मटर, मटर को भी हम इसमें डाल देंगे। फिर यहाँ पे हरा लहसुन लेंगे, उसे भी हम इसमें काट के डाल देंगे। यहाँ पे मैंने चार पेड़ लिया है जो कि काफ़ी पतले थे, आप दो पेड़ लें, इसके काफ़ी है। और यहाँ पे हम लेंगे हरे प्याज का साग, इसे भी हम डाल देंगे। और इसके साथ ही यहाँ पे हम डालेंगे हरा धनिया। सारी चीज़ों को आपको कट करके इस तरीके से डालना है। आप चाहें तो इसे सिलबट्टे पर भी पीस सकते हैं, इसका बढ़िया पेस्ट बना सकते हैं, दरदरा पेस्ट बना सकते हैं, या इस तरीके से कट करके मिक्सी में एक दरदरा मिक्सचर आप तैयार कर सकते हैं। यहाँ पे थोड़ा सा जीरा मैं ऐड कर रहा हूँ, थोड़ा सा पानी डाल के इस तरीके से हमें एक दरदरा पेस्ट बना लेना है। ये हमारा हरा मसाला है निमोने के लिए। अब हमें चूल्हे को जला लेना है और इसके ऊपर रखेंगे हम एक कढ़ाई। तो यहाँ पे कढ़ाई को अच्छे से गर्म कर लेने के बाद इसमें हम डालेंगे सरसों का तेल। तो आप किसी भी तेल में बना सकते हैं, लेकिन ये सरसों के तेल में बनाई जाती है। थोड़ा सा हींग डाल देंगे, थोड़ा सा डालेंगे इसमें मेथी दाना और इसके बाद हम इसमें प्याज को डाल देंगे। एक प्याज का यूज़ किया है हमने, इसे कट कर लिया और इस तरीके से डाल देंगे। थोड़ा सा प्याज को भूनेंगे, प्याज का कच्चापन निकल जाने देंगे। फिर उसके बाद हम आलू डालेंगे। आलू यहाँ पे ऑप्शनल है, आप चाहें तो डालें, वरना आप सिर्फ मटर से ही मटर के निमोने बना सकते हैं, आलू डालने की आपको ज़रूरत नहीं है। आलू को हम पका लेंगे, कम से कम 80% तक इसे हम कुक कर लेंगे। उसके बाद हम इसमें डालेंगे हरे मटर को। थोड़े से हरे मटर ऊपर से अच्छे लगते हैं, इसलिए हम इसमें थोड़े से हरे मटर डाल देंगे। हरे मटर को भी हम थोड़ा सा पका लेंगे और इसी गर्म तेल में ही हम डालेंगे थोड़ी सी हल्दी नाम के लिए बस, जिससे कि इसका कलर उभर के आएगा। और यहाँ पे हम डालेंगे गरम मसाला, एक छोटा चम्मच गरम मसाला डाल देंगे। थोड़ा सा सारी चीज़ों को मिक्स कर लेंगे, मिला लेंगे और इसके बाद जो हरा मसाला मैंने आपको दिखाया था उसे हम डाल लेते हैं। अब इस मसाले को बहुत ही अच्छी तरीके से आपको भूनना है, लगभग दो मिनट तक आप इसे भूनिए मीडियम फ्लेम पे, यानी कि मध्यम आंच पे। आप अगर चूल्हे बना रहे हैं तो चूल्हे को चूल्हे की आंच को एडजस्ट कर लें और मध्यम आंच पे इसे आप भूनिए करीबन दो मिनट के लिए। आप चाहें तो इसे ढक के भी सकते हैं और इस तरीके से किनारों पे आप देख रहे हैं कि थोड़ा थोड़ा ऑयल इससे रिलीज़ होने लगा है और मसाले की बहुत अच्छी खुशबू आ रही है। तो यहाँ पे हमारा मसाला जो है वो बिल्कुल तैयार है। अब हम इसमें पानी डालेंगे। तो यूपी स्टाइल जो मटर के निमोने होते हैं वो थोड़े पानी वाले होते हैं, यानी कि ग्रेवी उसकी थोड़ी सी पतली होती है। तो यहाँ पे साढ़े सात सौ एम एल के आसपास मैंने पानी इसमें ऐड किया है। आप अपनी ज़रूरत के हिसाब से जिस तरीके से आपको निमोने पसंद हो उस तरीके से आप इसे पका सकते हैं और इसमें पानी एडजस्ट कर सकते हैं। अब इसमें नमक डाल देंगे हम। नमक डालने के बाद एक बार इसे मिक्स कर लीजिए और करीबन सात से आठ मिनट तक आप इसे पकाइए। तो बढ़िया उबाल आ जाने के बाद इसे आपको सात से आठ मिनट तक पकाना है। आप चाहें तो इसे थोड़ा सा ढक भी सकते हैं या बिल्कुल इसी तरीके से आप इसे सात से आठ मिनट तक बस पका लीजिए। रेसिपी बहुत ही सिंपल है, बहुत ही आसानी से ये बन जाती है। तो इस रेसिपी को आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। हो सके तो आप इसे इसी तरीके से मिट्टी के चूल्हे पे बनाइए, लकड़ी और उपले की आंच पे बनाइए, बहुत ही अच्छी लगती है ये रेसिपी। तो ये थी यूपी स्टाइल मटर निमोना की रेसिपी जो कि मैंने बनाया है बिल्कुल देसी तरीके से। आप रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा और मुझे कमेंट में बताइएगा कि रेसिपी आपको कैसी लगी। Thank you so much.